जस्पंजाबी दे सूजवान दर्शकादा अज दे इस एपिसोड वेच निगा स्वागत है इस तो पहला असी केई मसले केई प्रशन केई जड़े दरपेश मामले जड़े पंत समाज नू आंदे हन उसनू असी अपने प्रोग्राम विच विचार चुके हैं अज जड़ा मसला असी ले रहे हैं अज जिस स्वाल दे उत्ते असी विचार कर रहे हैं ए आम स्वाल नहीं है आम तो और दे उत्ते इस दे उत्ते बहुती चर्चा भी नहीं हुंदी मगर हर किसे नू इस दे नाल जूजना मी पेंदा है और एक ऐसा मसला है जदो तो शायर इनसानियत बढ़ी है जदो तो स्रिश्टी दी रचना होई है उस समय तो ए मसला इनसान नू दरपेश है इस दे करके इनसान और इनसानियत दा जितना काण होया है ओ शायद किसे हो और चीज़ करके नहीं होया होईगा एक मुडली फित्रत है पर जे इस नू काबू ना कीता गया ता इस दा जो अन्जाम इनसानियत ने देखिया है ओ समझ तो भी परे है ओ है इखलाकी कद्रा कीमता करेक्टर और इखलाक दी परपक्ता इनसान पंच ततता पुतला है और इस इस दे नाल ही इसनू पंच विकार वी चम्ड़े हुए है बार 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 गुर्बानी दे विच ओना पंचा विकारा तो बचण दी कोशिश ओना पंचा विकारा तो बचण दी अरदास एक इत्ती जान दी है और नाल ही ये भी किया जान्दा है पाठ पड़े और बेद बचारे और नवल बेंगम सादे पंच जनास्यों संग न छुटके और अदक अहम बुदबा दे प्यारे इन बिदमिलन न जाई मैं किये कर्म अने का हार परे ओ स्वामी के दौरे दीजे बुदब बेका एह मसला है परतन गामी होना जदो पूरन मनुख दी रचना जेडा खाका साहिब सिरी गुरु नानक तेवची ने अकाल पुर्ख दे हुकमनात सिरजिया जदो उसनो संपूरंता बक्षी जदो उसनो गुरु कलगी तर पिता ने अनन्दपुर्श सहब दे विच खंडे बाटे दब खंडे बाटे दी पाहुल देके उसनो अमरती दाद देके जदो उसनो परपक्ता बक्षी संपूरंता बक्षी ता उस दे नाल जेडे गुण टाईसो साल विच इस इनसान दे विच पाहे सन उस दे नाल ही कुछ बजर को रहता तो बचन दी ताड़ना भी कीती गई उना विच्चों पर मुक्सी पर तन गामी होना किसे दूसरे सरीर नल संबंद रखना एक्स्ट्रा मेरिटल एफियर्स ए जो मसला सी पर विख्ण विचाया है कि जद्दी इनसानियत बढ़ी है मुड कदीम तो ही इनसानियत दे इतिहास ने इस नो इस विकार नो इतना बली विकार बढ़ाया है कि कोई इस तो विरला बचिया है जिन मिल मारे पंच सूर वीर ऐसो कौन बली रे और इसलिए बार बार इस तो बचंडी ताकीद की थी और इसनो एक बजर कुरहत दे विच्वी गुरू साहब ने शामल कीता इस दे बारे असी कुछ विचार कुछ चर्चा अपने इस प्रोग्राम दे विच करांगे साहब सिर्गुरु नानिक देवजी महराज ने जदो तर्त लोकाई नो सोधन ड़ी सफरा रंबिया ता ओना दा वास्ता भी सारी जगा पे आ वक वक लोकाई दे विच्वी जदों गए ता जिस वे ले उनानो केई राज करांगे या निया इस्तरियां मी विलिया और केई किसम दे जदों पर लोबन दिते गए ता जड़ी उनाने गल कही गाच्छो पुतरी राज कौर एजड़ी गल कहके उनाने उन्हों नरस्त कर देता साहिब सिरी गुर गोविन सिंग्जी माराज भी जदों किसे वेबी नो कोई अशीरवाद देनी हुंदी सी ता उतीर नल देंदे सा और सारे दा सारा इतिहास इंसानियत दा इस दे दौाले को मेया है पहली तस्वीर असी आप वेख रहे हैं इसनो कुछ तस्वीरां देनाल असी वेखन दी कोशिश करांगे साहिब सिरी गुर गुर गोविन देव जी माराज ने बहुत ही द्रिड़ता देनाल एना विकारां तो बचण दी ताकीद कीती इस तो बाद साहिब सिरी गुर अर्जिन देव जी माराज ने एक परपकता दिन्दिया होया एक एहा कि एजड़ा विकार हन इनानू समापत नहीं कीता जा सक्दा इनानू मारिया नहीं जा सक्दा हाँ इनानू नरस्त जरूर कीता जा सक्दा है एना नो टाया जा सकता है एना पंज योदिया या पंज पहलवाना देनाल जिड़ा चित्रण जिड़ा शाब्दक चित्रण साहिब सिरी गुरुर अरजन दूए जी महराज ने कीता उना ने किया हों गुसाई दा पहलवानडा मैं गुर्मिल उच दुमालडा मैं ता अकाल पुर्ख दा एक पहलवान हां और उस अकाल पुर्ख ने मैंनू दुमाला बक्षिया है हों गुसाई दा पहलवानडा मैं गुर्मिल उच दुमालडा सब होई छिंज एकठिया दाए बेठा वेखे आप जीओ, वात वजजन टमक टेरियां, मलत्थे लेंदे फेरियां, नहते पंज जवान मैं गुर्थापी दिती कंड जीओ, मैं एना पंजानू नरस्त कर देता है। जो करोध है, वो बीर रस्ते विच बदल गया है, जो हंकार है, वो स्वेब इमान विच बदल गया है। हाथी रुपी मानसी, फील हाथी नू कहा जानदा है, फील रबाबी एहुन रबाब वजान लग पया है। रबाब एक बड़ा सुक्षम यंतर है, रबाब वजाना कोई मामूली कम नहीं, जरा जे हाथ दी तार उसनू हाथ लग जाए, तो संगीत बदल जानदा है। पर हजूर केंदेहन के हुन ए मन रुपी हाथी एह इतने काबू विचा गया के हुन रबाब वी बजा सकता है। फील रबाबी बल्द पखावज ए जड़ा बल्द खोरू पांदा सी हुन ए पखावज बजानदा है। संगीत बजाना संगीत दी सोजी रखनी ए बहुत सुक्षम कम है। पर इसनु कबू करके हजूर केंदेहन के बल्द पखावज कवा ताल बजावे हुन कारूपी मन जड़ा जगा जगा डिगदा फिरदा सी हुन ए ताल दे विचा गया है। पहर चोलना गधा डाचे पैसा पगत करावे हुन ए जिस ने इस मन ने इस सरीर ने ए जो तार्मक चोला पा लिया है ए हुन सुर ताल दे विचा गया है। और एक कमाल दी अर्दास साहिब सीरी गुरु अर्जन देवजी महराज ने दसी है। एक कमाल दी अर्दास है एक जोदड़ी है एक बेंती कीती है जो करता पुर्खनों कीती है। हजूर सद्गुर सचे पाथशा अकाल पुर्खनों मखातब करके केंदेहन कर्म ना जाना तर्म ना जाना लोबी माया तारी मैनू कर्म भी नहीं आंदा मैनू तर्म भी नहीं आंदा मैं लोबी वी हां मैं बाया तारी वी हां पर एक गल है नाम पर यो है पगत गो बिंद क मैं मुशूर हो गया है ये अकाल पुर्ख मैं तेरा पगत हाँ सो इसलिए नाम परियो है पगत गुबिंद का और अगली लाइन कमाल दी है राखो पैज तुम्हारी एहुन तेरी इज़दा स्वाल है अकाल पुर्ख ने गुरु परमेश्वर ने गुर्बर अकाल ने हुन आपने बिर्दबाने दी लाज रखनी है और एही सारी चीज ता मकसद है जदों इनसान टैप हवे उस्ते दर्दे उत्ते टैप हवे और एक कैदवे के नाम परे हो है पगत गोबिन्द का राखो पैज तुम्हारी एह अपने बिर्दबाने दी लाज फिर उख़द रखता है इस तो अगली तस्वीर जिड़ी आप वेख रहे हो साहिब सिरी गुरु गोबिन सिंग्जी महराज ने कितने सुन्दर और स्पष्ट लफजां दे विच इस गल्दा जिकर कीता है हजूर दियां लाइना जिड़ियां सिरी अकाल तक साहब दे उत्ते सिरी मुखवाक बाणी दियां ओ तुकां ओ बचण सिरी अकाल तक साहब दी जो इमारत इस नीला तारा साके ने ठाटेरी कर देती उस दे विच जिड़ा दर्वाजा बाहर निकल दा सी उस दे उते बोटे अक्राँ दे विच बहुत संदर तरीके दे नालो लिखियां सन साथ गुरू कलगी तर पितादा ओ बचन सुद जब दे हम धरी बचन गुर दे हमारे पूत इहे प्रन तोहे प्रान लग जब गट थारे निज नारी के साथ ने हो तुम नित बढ़ियो पर नारी की सेज पूल सुपने होन जईयो कितनी द्रड़ता दे नाल हजजूर ने एगाल कही पर जेकर खाली करम कांड होएगा जेकर खाली चोला पाया होएगा एजो तरमदा लबादा है एक कलोक है एक लबादा है जिड़ा हर आदी ब्यादी उपादी तो बचांदा है पर जेकर इसनों कोई खाली लबादे दे तो और ते पाना चाहे ता फिर इस तो खराब चीज भी कोई नहीं हो सकती इस कालनो गुरु कल की तर पिता ने बहुत सुन्दर बियान कीता है सिरी अकाल अकाल उस्तद्दे विच जिड़े करम कांड करके खाली तारमक बन दे हन जिड़े अंदर नहीं है जीवन नहीं है पर केवल खाली करम कांड है ओना दे बारे हजूर्दे बचन हन खूक मलहारी गजगधा बेबूत तारी गिद्वा मसान बास करयो ही करत है जे कर रब्दी प्रापती करम कांड नल हम्दी होए जे गंद खान नल ही रब दी प्रापती होए ऐसे वी लोग हन अगोरी हन होर हन जिड़े अपना या वाम मारगी हन जिड़े अपना गंद खा जान दे हन ता हजूर केंदे हन फिर ता सूर नू सब तो पहले बुक्ती प्रापत होएगी खूक मल हारी ते जे खाली विबूतियां लगान नल वाही ग्रू दी प्रापती हुंदी होए ता गज गदहा विबूत तारी ते गिदवा मसान बास करयो ही करत है जे मसाना चरहन नल वाही ग्रू मिले जे परमात्मा दी प्रापती हो जाए तक गिद जड़ेहन गिद वा मसान बास करियो ही करत है कुगू मट बासी लगे डोलत उदासी मरिग तरवर सदीव माउन सादे ही मरत है जी चुप रहें नल रवाह गरूदी प्राप्ती होए ता द्रखता सारी सारी उमर सेंक्डे सालादी उमर चुप करके लंगा दे हम और इस तो अगली लाइन जी इस साड़े विशेनल संबंदत है हजूर कह रहे हैं कि जे कर अगर एक कोई कहनदा है कि मैं अपनी काम शक्ती नो रोक लिया है जे मैं अपने बिंददी साधना कर ले है ता जिस तरी के दिन आल गुरू गरंट सहिब ने किया सी बिंदर आख जे तरिये पाई तक खुसरे क्यों न परमगत पाई फिर तक खुसरे नो सब तो पहला मुक्ती प्रापत होएगी जे कोई केंदा है मैं व्या नहीं कराना ता हजूर सद्गुर सचे पादशा साहिब सिरी गुरू गरंट सहिब ने हुकम कीता है इस तरी तजकर काम व्याप्या जो गरस नो एक तरम किया है इस नो आश्रम भी नहीं किया इसनो कोई कांट्रैक्ट भी नहीं किहा इता एक तरम है इस तरम नो निबाना पैंदा है ता हजूर गुरु गोविन सिंग साहब कह रहे हैं के बिंद के सधाया ताहें हीज की बढ़या देत बंदरा सधी पाए नांगे ही फिरत है जे कर बिंद नो सदन देनाल जे कोई कवे मैं काम नो रोक लिया है मैं व्या नहीं कराना मैं आजीवन ब्रह्म चारी रहना है ता हजूर गुरु गोविन सिंग साहब कह रहे हैं बिंद के सधाया ताहें हीज की बढ़या देत फिरता हिजडे सारे पर्मगती नो प्रापत होनगे हीज की बड़ईया बंदरा सदीव पाए नांगे ही फिरत है ते जे कोई कहन दा है कि मैं नंगे पैरी ही कुमना है तब बंदर सारी जिन्दगी ही नंगे पैर कुम दे हन बंद्रा सदीव पाए नंगे ही फिरत है और इस तो अगली लाइन विच साहब सिरी गुरु गोविन सिंग जी महाराज ओ तत दिन दे हन ओ निरना दिन दे हन दरसल जितने वी व्यक्ती केवल कर्म कांड दे उत्ते अधारत होंगे हजूर केंदे हन के तुसी ओना नो चेक कर लो एक चीज जान लो के ए जितने व्यक्ती होंगे जिड़े खाली पेख दे नाल दुनिया विच तुरे फिर दे हन ता हजूर केंदे हन अंगना अधीन काम करोद में प्रबीन एक ग्यान के वहीन चीन कैसे कैतरत है ए जितने लोक हन ए अपने अंगना अधीन होंगे और एना दे विच दो चीजा बढ़िया परबल होंगिया दो चीजा दे विच परबीन होंगे एकसपर्ट होंगे केडिया दो चीजा हन हजूर केंदे हन अंगना अधीन काम करोद में परबीन एक काम विच और एक क्रोध विच एना दे अंदर गुसा और एक काम दी पर बलता होएगी उदे विच एक्सपर्ट होंगे अंगना अधीन काम क्रोध मैं प्रभीन एक ग्यान के बहीन चीन कैसे कहता रत है सो जेडी गल साहिब सीरी गुरु गोविन सिंग जी माराज ने जो निरना दिरता के आच्रन दी उच्छता रखना और इस दे विच अगर कोई कुटाई ही हो जाए ता उस दे लिच तरम विच भी कोई जगा नहीं साहिब सीरी गुरु गोविन सिंग जी माराज दी और साखी कमाल दी है जिडी अनंदपुर साहब दे विच एक सिक खाया और कहन लगा असी एक छोटे जे ब्रेक तो बाद असी अपनी गाल पूरी करांगे ब्रेक तो बाद आप दसवागत हैं असी इस सेग्मेंट विच इस विशेदे उत्ते होर विचार करके इस तो बाद आप दिया काल्स लमांगे आप सानु जरूर अपने विचाराना सानु दसना के इस मसले बारे आप दे की विचारहन और कौमी तो और दे उत्ते जिड़ा साड़े विच निगार आया है उस उन्हों सी किस तरह द्रड करिए जदो इस बारे कोई गालवी नहीं कर रहे हैं सलीम علी एक बहुत अच्छे बर्ड वाचर सान दुनिया दे मन्ने हुए जिना नु दुनिया दे सारे तक्रीबन तरकी तक्रीब पंचिया दा ऑना दी फतरत दा ऑना दे बिहेवियर दी जड़ी ओना नु नू नौलिज सी जड़े ऑना नु ग्हान सी ओं कमाल दा सी एक वारी होना नो किसे ने पुछिया के डू दी बर्ड्स अलसो है फिलिंग अफ एंगर, लस्ट, हेट्रिड उ केन लगा नो दी आर नाट सिवलाइस लाइक आस दरसल लगदा है एवी सिवलाइजेशन दिया निशानिया हन जिडिया असी अपनाईया हन असी गलकर है ऐसी साहिब सिरी गुरु गोविन सिंग जी महराच ती साहिब सिरी गुरु गोविन सिंग जी महराच दे जिड़ा निशाना देता जदों अनंदपुर साहब दे विच कुछ सिखाने, कुछ पजदे होई मुगलां दे डोले जदो कबजे काच लेयां दे ता हजूर ने सख्त ताड़ना कीती और किहा कि एनानुस सत्कार दे नाल वापस एना दे करां दे विच पचाया जाए जदो प्रेशन कीता कि मुगलता सकल तुर्क पगवे हिंदवानी उस हड़नाल इस्तरादा वरतारा कर दे हन उख खलकत नाल इस्तरादा कर दे हन पर हजूर ने किया हम ले जाननो पंथ उचे रे मैं पंथ नो कल मल दे विच नहीं पाना और इसे दी फित्रत दी इसे दी बदालत ही जदो एहमद शाब दाली वे ले जदो हजारा दी तादाद दे विच अबदाली दियां ओ पार ती नारियां उननो छडाया और एतिहास गवा है एक नहीं भार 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 हर इतिहास कारने लिख्या है कि उननो सैंक्ने मील दूर उनन दे वराराश्टरा दे उनन दे कराण दे विची के लिच लो पुचा के आई और इसलिए हरी राम गुप्तानों में लिखना पया उसने लिखिया कि दिल्ली दे उते जदो दिल्ली दे उते जुग गर्दी चल रही सी जदो चारे पासेतों वक वक लोक इसते तावा कर रहे हिसन कदी राजपूत कदी रंगर कदी मराठे कदी होर पर उसने बहुत खुल के लिखिया है एक को एक कौम सी ओगर गोविन सिंग साहब दा खालसा सी जिसने अपने आचरन और करेक्टर नो जरा भी उसने आँच नहीं आन देती काजी नूर महम्मद जड़ा इतिहास कार होया है हाला ओ अपनी पड़ास कर दिया होया सिखानो साग तक लिखदा है और ओ लिखदा है एक कुटे हिंदू नहीं हन पर इसने बावजूद सिखानो कुटे कहन दे बावजूद ओ लिखदा है एना कुटें दे विच जनाकारी नहीं है ए ना दे विच करेक्टर लेस्नें नहीं है ए इस तरी पामे जवान होए पामे बुड़ी होए ए उसनों बुड़ी कहन दे हन ए किसे औरत दे उत्ते हमला नहीं कर दे एक किरदार सी एक करेक्टर सी जड़ा साहब सिरी गुरु नानित देव जी माराज ने अरंबिया अरंदपुर साहब दे विच एक सिक आया और तहां मारके रोरे आसी कहन लगा तुरकां वो को तुरक कर छड़े है हजूर ने किस तरह तैनु तुरक बना देता कहन लगा जी मैनो उनने गादा मास्क ला देता हजूर ने दिलासा देता कुछ नहीं होया तु मेरा सिक है कहन लगा उनने मैनो कलमावी पढ़ा लिया हजूर ने किया कोई हर्ज नहीं जे कलमावी पढ़ लिया तु पढ़े आकर मैं भी कुरान दी किई वार अध्यन कीता है मैं भी पढ़े आ साहिब सिर्गुर अरजन देव जी माराज ने भी किया है पाठ पड़े उनने खुद किया है बहु सासत बहु सिम्रती पेखे सर्बटनोर इस देविज कोई हर्ज नहीं कहन लगा उनने मेरी सुन्नत भी करती है ता हजूर कहन लगे सुन्नत की ये तुर्क जे हुएगा औरत का क्या करिये एक गुरू गरंट साहिब ने किया है सुन्नत करन लग तुर्क नहीं हुंदा उसनो जदो दिलासा दिता उच चला गया उसनी तसली हो गई तस एक पुछल लगे सद्गुर सचे बादशा जे गादा मास खान लग जे सुन्नत करन लग जे कल्मा पढ़न लग तुर्क नहीं हुएगा फिर तुर्क किस तरह हुएगा हजूर ने किहा तुर्क हुएगा तुर्क नी दा संग करन लग पहली ये गल्ना किसे नो जबरदस्ती करवाईया जा सकती आहन पर एजड़ी गल है जट तक उस दे विच उस दी खुदी रजामंदी नहीं होएगी जट तक उस दी खुदी शमूलियत नहीं होएगी उसनो इस कमलेच नहीं शामल कीता जा सकता इस गिरावट विच उन नहीं पैसकता और हज़ूर ने एक बचन कीता कि किसे तरम तु डिगे मनुखनू तरम तु गिर जान वाले मनुखनू दिलासा देन दी लोड है उसनो फिर खड़े करन दी लोड है पर इखलाक तु डिगे मनुखनू लई तरम विच भी कोई था नहीं है एद्रिटा जड़ी सद्कुर सचे पाथशा ने जड़ी परदान कीती जड़ी सिखानू परदान कीती और जड़ी मानवता लई सी और सारे दा सारा इतिहास इस गल्दा गवा है कि इस दे उते किस तरीके दे नाल केवल परतन गामी होड़नू ही नहीं जड़ी गुर्नारक साहब ने ता एगल कही है परत्रिय रूपना पेखेने तर उसवल मंदी नजरनल विखनावी जड़ा है ओ अधु अधु ने गुनाद परवान कीता और बाद दे रहत नामियाद विज़ और हुकम नामियाद विज़ भी इस गल्दी प्रोड़ता कीती गई पर दुनिया दे इतिहास ने खास करके पुरानक साहित ने कोई इतिहास नहीं है पुरानक साहित कोई इतिहास नहीं है ओ समझान ले के इनसान कितना वड़ा हो जाए पामे महारिशी हो जाए पामे ओ केड़ा मर्जी रुत्बा हासल कर लवे पर ओ इस तो नहीं बच सक्या दरसल ओ परानेक साहित वी ए द्रिड करान लेई एक जरिया से जिस तरह अगली तस्वीर आप लेख रहे हो ए जो तस्वीर है ए अमरत दे समुंदर मंथन वे जिस दा साहिब सिरीगुरू गरंट साहिब जी विच्वी जिकर आया है और जिस दे जिकर वेच ए केहा गया जदो समुंदर दे विच्चों अमरत दा कुंड निकलिया ता जदो देवतिया और राक्षसां दे विच वंड होनी शुरू होई ता लडाई हो गई ता उस वेले विश्णू ने महा मोहिनी दा रूप ता आरके अपने हाथ दे विच ओ अमरत दा कुंड ले लिया मुकसर गा ले है के देवते की देवते ते कीर आक्षस ए दोनों ही विश्णू दे उस महा मोहिनी रूप दे उत्ते ही लुभाइमान हो गए एक चितावनी है के इस रूप नू पावेव बढया होया बहरूपिया रूप सी पर ओ आपना सारा कुछ उस दे उत्ते छट बैठे इस तो अगली तस्वीर जड़ी आप वेख रहे हो ए बहुत चर्चत जड़ी मेनका और किस तरीके दे नाल जदो विश्वा मित्तर वगएरा जड़ी होर रिशी संड ए मेनका या जड़ी अपसरा है ए किस तरह उनानू अपने किरदारतों अपने करेक्टरतों विचलित कर दिन्दी है पावे पुराणे कथामा होन ते पावे बाइबल दी सैमसन और डलैला दी कहानी होए के सैमसन नो ही अपने प्यार दे उस चक्कर वेज़ फसा के डलैला उस दे केस कट दिन्दी है और उस दे बाद उपक्ड़े आ जानदा है हला सैमसन नो एकिहा गया सी कि उस दा रूप रब वरगा सी उस दा रूप इसा मसी वरगा सी और उसनो हिदायत सी कि उसने अपने वाल नहीं कटने और शराब नहीं पीनी तद तक उस दी ताकत रहेगी फर डलैला ने उसनो तोखे दे नाल आपने आगोश विच लेया उस दारास पता कर लेया और उस सुत्ते होई सैमसन दे वाल कट देते जिस नाल उपक्ड़े आ गया मुक्त सर गाले है पावे उ मेनका होई पावे उ डलैला होई बंदे नो तरमतों विचलित करन विच ए बहुत वड़ा रोल अदा कर दी है इस तो अगली तस्वीर जड़ी आप वेख रहे हो ए तस्वीर हलां ब्रह्मा जिसनो स्रिष्टी दा सर्जिक केहा जानदा है और उस दे सामने सरस्वती ए दो तस्वीरा हन ब्रह्मा दी इस पुत्री सी सरस्वती पर पुरानक साहित दे विच ब्रह्मा जिसनो स्रिष्टी दा सर्जिन हार मने आ जानदा है जिसनो केहा जानदा है इसने वेद रचे ऐसी वस्था दे उत्ते वी पहुँचके पर जो पुरानक साहित दे एक संदेश दिता कि ब्रम्मा अपनी पुत्री सरस्वती दे उत्ते बोहित हो गया और जिस जड़े जड़े पासे उस सरस्वती जानदी सी ता उस दा मूँ उस पासे हो जानदा सी अखीर दे विचो तंग आके जदो अस्मान में चली गई ता उस दा एक सिर उत्ते उग गया इस दे उत्ते शिव ने अपना बाण लेके उस दा सिर कट दिता साहिब सेरी गुरु गरंच सहे विच भी ये हुकम आया शिव के बाण सिर काटे उपस्मा पूत हुआ खिन पीतर अपना किया पाया सो कहन दा पावे है के पामे पड़या हुए अनपड़या हुए पामे को महापुरश हुए पामे कोई सदारन व्यक्ती हुए इस दे बाणा तो कोई विरला ही बच सक्या इसलिए सिख दी अर्दास रोज दी अर्दास है के काम करोद लोब महंकार तो बचावना पर इना पंजादे वजिज़ी सब तो पहली जड़ी गल जिस तो बचनदी ताकीद किती जनदी है ओ है काम ती पर इसनों काबू रक्ठना और आपने इस तरमदे विज़ पके रहना एही तारमकता उर्दे उते सब तो वढड़ी गल है गुरू गुरंत सहब दिविच और सहब सिरी गुरू गोविन सिंग जी बाहराज ने मी जिड़ा जिकर कीता है कि रावन वर गेदावी सिर इसी चीज़ करके वड़े आ गया जिड़ी अगली तस्वीर है ए रावन दी जिस करके उसनों भी पर नारी के बज़े दैसर सीस गवाए सो पामे पुरानक इतिहास होए पामे इतिहास होए पामे मौझूदा जो अजदिया भी जो खबरा आन दिया हान ओवी सारिया इसे दिद्वाले कम दिया हन इस तो बाद एक जो बहुत एहम वारता है साहिब सेरी गुरु गोविन सिंग जी माराज गुरु नानक साहब दियो जोत ओ साड़े अंगसंग साहाई हन ओ खाल से दे बिर्द बाने दी लाज रख दे हन गुरु गोविन सिंग साहब ने चोज कीते हन उना ने किसे चीज नो समझान ली कुछ को तक भी वरते हम हजूर ने पाई जोगा सिंग जिड़ा उना दा सिक सि जदो उस बच्चे नो लेके उदे मावा पाए ता ओ कहन लगे एक कौन है ओ कहन लगे एग त्वाडे जोगा है हजूर ने उस दा नाम ही जोगा सिंग पा दित था और कहा कि जे ए मेरे जोगा है ता मैं मी इस दे जोगा हूँ संखे पिच जदो पाई जोगा सिंग गुरू साहब दी सेवा करदा सी पर दे मावाप ने कहा कि ए पिशावर दा रहन वाला इस दे अनंद कारज है इसनों कारपेज दो एतियार नहीं सी पर हजूर ने एक सनेहा देना सी एक कोतक वरताना सी पाई जोगा सिंग नोना ने कहा तू जा तू अपना अनंद कारज करा पर जिस वे ले तैनुवसी सद्दांगे तू वापस आ जाई ए जदो गया ता अजे एक लाव तिन लावा हो गया अजे एक लाव बाकी सी ता हजूर दा सनेहा पुझ गया के तू हुने वापस आ जाई जोगा सिंग उसे वे ले जदो निकलन लगा कहिया ने कहा के एक लाव रह गी पर नहीं सिख दे मन विछ हूमें आगी ए तुर्पया पर जदो हुशार पुर्दे कोल पहुंचिया ता उत्थे किसे वेश्वा दे द्वारे दे उत्थे इस दा मन उदर कीता जाणनू उस वे ले उसने विख्या के उस दे धर दे उत्थे उस दे दर्वाजे ते एक चोबदार खड़ा है एक पहरे दार खड़ा है रोबीला चोबदार है इसने कई वर कोशिश कीती पर उ हमेशा ही उत्थे खड़ा दे सिया अखीर दे विच उस चोबदार ने ताड़ना कीती के अमरत वेला है तो गुरुदा सिख जापता है तो किड़े पासे आ रहे है बड़ी गिलानी होई वाहो दाही अनंदपुर साब आया और इसनो आस सी गुरुगोविन सिंग साहब मैनो गलवक्डी चलैनगे के मैं इतनी वड़ी गल कीती मैं अपना अनंदकारज विच्च चड़के आ गया पर हजूर ने उद्दर वेख्या भी नहीं थोड़ी हो मैनो सट वजी खड़ा हो गया केहन लगा कि मैं अनंदकार चड़के तो आड़े होकम दे होती आया हां तुसी मेरी गल भी नहीं पुछ रहे हजूर ने किया हाँ पाई जोगा से जो तू साड़े ल लिग पया और एजड़ी तस्वीर है एजो उस्वे ले दे किसे चितरकार ने लिखिया अपाई संतोक सिंग जी ने इस दा जिकर कीता जोगा सिंग लखी गत सोए ममहित चोबदार गुर होए समझ बारता चरनी परेयो तानप्रबूदे हाथ बरेयो आप समानना अबर करप पर चाया तन्ने के बच्छरे गन चारे हित कबीर के बन बन जारे तिमही ममहित है चुबकार सेवक राख्यो बिर्द संभार सो ओ बिर्द बाने दी लाज रक्रणवाला है दरसल ए मुडली चीज़ है एक पाप है एक अपराद है मन दे विच किसे चीज़नु कट करना एप पाप है और इस चीज नो अमली रूप देना एपराद है किसे नो लुट लेना मार देना किसे दी इज़त लुट लेनी कतल कर देना एपराद है कानून इस नो रोक सकता है पर एही गल्जे मंदे विच कीती जाए ता ए फिर एक पाप है गुरमत तरम इखलाग पाप नो रू जीओ बाणी ब्रमा बेद तरम द्रिडो पाप तजाया बल राम जीओ एपाप है पाप तो बच्णा जिड़ा है एस सब तो बड़ी एक गल है अगली तस्वीर एए असी बहुत तेजी देनाल चलांगे एए सरदार मान सिंग लांबा कलकते वाले एना ने इस विशे दे उ वारे दे विच को एक ऐसी कटना वापरी ता एना ने एक फिर उत्थे कवता पढ़ देती सी इस प्रीद दीरी इतने आरी है एक मंगता मंगदा जानदा सी रब लेखे देना बाबू जी होवे लंबी उमर तुमारी है जद पैसे काफी जोड ले ते गुथली होगी पारी ह फिर पेज पकारी लास उटेया ते कारनू करी ते आरी है मैं पुच्छा क्यों तूम मंगता बन करदा फिर ठगी पारी है केंदा सब इश्क करांदा है इस प्रीद दीरी इतने आरी है ए इश्क बला है ओ यारो जो करदा बड़ी खुआरी है मोची संग अखिया लड़ जा जारी है इस तो अगली वारता जिड़ी के आम अगली तस्वीर जो आप वेख रहे हो ए परश्या दे उसमहान फिलासफर दी है जिड़ी जिस दा नाम हर सहित कार हर जेगा लेया जानदा है ए है शेक सादी दी जेड़े केंदे हन बर जवानी तौबा करदंग शेवा ए पैगंबरी जे कोई जवानी दे विच गुनाहा तो तौबा करे ए पैगंबरांदा काम है ए शेवा पैगंबरांदा काम है एना दे नामनल वारता जुड़ी जड़ी कही जानदी है के शेक सादी एक दफ़ा जव कि मेरी कुते दी दूम चंगी है एना दे साथी बड़े गुसे चागे और कहन लगे इसी इसनू मार देना है साधी ने रोक लिया चर्चा होनी शुरू होगी इस दे क्यों रोक या है इस विच की कमी है पर साधी ने उना नो रोक देता काफी चेर गुजर गया पर साधी दी इस दे विच बद्रामी बड़ी होई जदो साधी दा अंत समा आया ता एना ने कहा उस औरत नो बलाओ उस सारे कहन लगे अखीर ले समेटे कोई चंगे विक्तिया नो सद्दा है अज साधी नो की हो गया एक एर या उस औरत नो बलाओ कोई जरूर गाल होएगी पर जिड़े उना दे बड़े या गुसन उस कहन लगे नहीं इस विच को रमज होएगी खैर उस नो सद्दिया जदो आई दूआ सलाम करके बैगी ता साधी पुच्छन लगे तो एक वर मैंनो एक सवाल कीता सी ओ कहन लगी मैं बहुत शर्मिन्दा साधी कहन लगे नहीं तो दस सवाल की सी ओ कहन लगी मैं पुच्छन लगी तो अड़ी दाड़ी चंगी है कि मेरी कुटे दी दुम चंगी है साधी कहन लगे अज मैं जवाब दे सकता मेरी दाड़ी चंगी है ए पाक है तो वित्तर है ओ कहन लगे कि फिर ए जवाब ता तुसी उस वे ले दे सकते सन शेक साधी कहन लगे नहीं उस वे ले बेरी उमर सी अजे समा सी अज मैं जा रहे हाँ अज मैं अपनी दाड़ी दे उते हत रख के कह सकता एक कुते दी दूमना लुज्यादा पाक है कबीर गरब ना कीजिये रंक ना हसीए कोई अजू तो नाव समुन्द में क्या जाना क्या होई इस तो अगली तस्वीर एक होर महान सहितकार दी है ए सहितकार वी चरन सिंग शहीद एना दीक कवता आपना जरूर सांजी करने चामांगे एना ने चरन सिंग शहीद तकरीबन थर्टीज दे विच उन्नी सो ती दे खरीब एना ने पंजाबी साहितनो महान साहित दिता और एक जगादे तो एना ने एक बहुत सुन्दर इस मसले बारे लिखिया है ओ केंदे हन एक कंजरी डड़ी या कड़विच सी तुरदी जान्दी अपने हुसन जवानी गेने कपड़े ते इतरान्दी ड़डे सोने कपड़े उस दे ड़डे सोने गेने पाउडर पान लविडर सुर्खी बिंदी के क्या केने थमक थमक को कदम उठावे बहमाताई हलावे मानो तरतों दोगठे उच्ची वावे चुटदी जावे एक कया शोस्दा मित्तर नाल नाल सी आंदा वफादार जियो मालक पिछे कुटा पूछलांदा उद्रों एक फकीर साइं कोई खाना मंगमगा के तुर्या फिर्या अंदा सी शेहर दा चक्कर सारा लाके हिल्दी डुल्दी मस्त हुई कंज्री दावज तक का डुल्गी दाल फकीर साइं दी रह गया हका बका उस दिया कुझ कुछ छिटा कंज्री दे भी कपड़े आते पहिया फौर्न इसदा यार उचलेा लेग उसे वैचे या मुका मार फकीर साइन उसने पोंग गिराया ते कंज्री ने कपड़े बदले ने कोठे वल्बूच आया इच्छे पिछे यार वी इसदा चड़न पौड़िया लगा सिखर पौड़ियों पैर तिल किया पुला पिछा अगा उतो डिगा गिची टुटी मच गई हाहा कारी कंजरी ने साइन उ जालम कहके बोली मारी केहा फकीर साइने मैता कुछ ने कीता एता मेरे यार ने बदला तेरे यार तो लीता तेरे यार ने तैथों चड़के मैनू मुक लगाया मेरे यार ने मैथों चड़के एनु मार गराया तेरा यार सी निर्बल बंदा मेरा यार बलवाला सुत्रे यार गरीब बाना है ईश्वर अल्ला ताला चीख मार के कंज्री बोली बक्ष फकीरा अड़या अज तो मैं भी होर यार तज उसे यार नु फड़े अखीर देविच एक गल कैन तो गरेज नहीं करांगे कि अजदा जो राजनी तक समाज है जो राजनी तक माहौल है इस विच खुले आम केंदेहन कि आच्रन दी या आच्रन दी गल करनी या नश्या तो रहत होना इस तन्दे देविच नहीं है पर एतनी द्रिड चीज है कि जो अकाली दलदा जो बनियाद सी जो सिधान सी और उन्दा करदार सी केवल एक वारता काफी है एक अंग्रेज औरत ने जिने मास्टर तारा सिंग देनाल लाहोर तु बंबे सफर कीता सी उसने बाद विच ठी लिखी के मैं दो दिन एक को डबे दे विच सी गी होर कोई भी नहीं सी पर अखीर तक मास्टर तारा सिंग ने मेरी तरफ नहीं देखिया एक एरदार सी पाई साब पाई कान सिंग नबा जिस वे ले इंग्लेंड गए ता स्टेशन दे बाहर एक कोई गोरी औरत सी पाई साब दी नजर उस दे वल कुछ सेकंडली टेक गई ता एना दे साथी इना वल देखन लग पे पाई साब ने एक दम देखिया और उना उनुन मखातब होके कहन लग गए देखो रबने केड़ी किनी सुन्दी सुन्दर मूरत बढाई है दरसल जिड़ा व्यक्ती उच्चे पहुंच जाए उस दी कोई गालवी जड़ी है उँ माफ नहीं कितनी जान दी उँ हर वेले नोटस विचान दी है सो जिस व्यक्ती ने हर बंदे नू चाहीद है आपने महौल नू अपने किरदार नू अपने इखलाक नू उस दू समबे क्योंके ए जो सरीर है हर मंदर ए सरीर है इस सरीर दे विच गंद पाना किसे तरीके देना आलवी इस विच गंद पान दी अजासत देना ए इनसानियत दे जुर्म है एक गालिब दा एक बहुत सोना शेर इस दे होते है ओ एक वर खड़े सन ता एक होदे दे विच कोई शाही नचनगान वाली जा रही सी ता उसने शेक गालिब दी नजर उस दे होते ठेक गई ता उसने किहा जो अबरों की तेगें दो दम देखते हैं वो सर अपना पहले कलम देखते हैं अबरें आई बरोज नो मी कहा जानदा है तो कहन लगी जो अबरों की तेगें जिड़े आई बरोज दियां तलवारां देख देहन जिड़े कुछ लोड तो वद देख देहन जो अबरों की तेगें दो दम देखते हैं वो सर अपना पहले कलम देखते हैं उननों मरनली त्यार होना चाहिदा है गालिब ने कमाल दी गल कही ओ कहन लगे गरज है ना तुझ से ना सूरत से तेरी मसवर की हम तो कलम देखते हैं मैं ता ए देख रहे हैं रब ने किनी सोनी मूरत बनाई है जिड़ी पाई साप आई कान सिंग जी ना बाने केहा सिगा के ओही गल गालिब ने कही के रब ने कितनी सुन्दर मूरत बनाई है मैं ता उस मसवर उस चितर का हरदी कलम देख रहे हैं अगले सेगमेट विच असी आपनिया कॉल्स लमांगे और एक छोटे जी ब्रेक देबाद तो इस ओके विशेनू अज असी आपने दर्शका नसांजा कीता है और हैरानी हुंदी है जदों के इस सब्जेक्ट दे उत्ते कोई आप खुल के गल करनों त्यार नहीं हलाँ गुर्बाणी ने, रहत नामिया ने, गुरु गरंट सहभ ने, गुरु गोविन सिंग सहभ दी बाणी ने, पाई गुर्दास जी ने, इस देवल खुल के इस देवारे गल कीती है और सब तो वड़ी हैरानीता हुई उनी सो पैंती थी, मास्टर तारा सिंग जी दी लिखी हुई किताब जो शायद पंजाबी साहित देविच एकली किताब है जड़ी के सेक्स एजूकेशन बारे जिस दा नाम है गरस्त तरम सिख्या तो उना ने इस विशे देऊते खुल के विचार कीते हन और एदस्ण दी कोशिश कीती है कि अगर इखलाक नहीं है ता कोई चीज भी बच नहीं सकती अगर एखलाक हींड ता एक ऐसे तरह रसातल विच ले जाएगी जिते इनसान तरमदी खाली गल कर सकेगा पर उस दा कुछ भी नहीं बचेगा सो ए विचार हन असी कुछ काल्स आप दियां लेके आपना विचार सांजे करा लेके हां जी है यलो साश्चिकाल कौन बोल रहे जी अप ला सेंगल का रहे हैं जी वेस्टल केम टम दों हाँ जी विर जी पॉलसक जी हाँ जी होकम करो हां जी हां जी तोड़ी आवाज आ रही है जी अजी साश्चिकाल जी साश्चिकाल बेर जी आवाज टीवी दी आप कट करोगे ते आएगी तीवी दी आवाज डिस्टरब कर रही है बहुत बहुत आई हैं जी तुसी बड़ा अच्छा विशा चुने आया है जी मैं बेंती करांगा सारे जड़े पेरंस ने जी ओ आप पलां अपने करेक्टर नो उच्चा करन जी फिर अपने बच्चेयानों समझां हां जी क्योंकि अज़कल दे पेरंस दे विच बहुत नि बहुत अच्छा है बहुत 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 इंसान हर इक नो तो खा दे सकदा पर अपनी संतान नो नहीं दे सकदा आप दे विचार बहुत शिला का यो हेलो हाँ जी सथिकाल जी सथिकाल को अड़ बॉल रहे है वे जी मैरा ंतरोग संसरा हाँ जी हाँ जी संसरा साथ त necess बड़े जिन बाइनवान हो तो अड़ेना एक दिन मेरी मुलाकात हो इसी जि उस दिन तुसी क्या सिगा किसी मूर्ती नहीं कर दे हाजी मैं तो नहीं स्वाल की ताजी के मूर्ती पूजा और फोटो दे विच की डिफरेंस है जी गुरुवां दी फोटो चे और मूर्ती चे जी जी आईगा जी आईता मुदा नहीं है लेकिन अगर दूसी इस तरूशनी पासके जाले है मेरा ख्याल है ऐसा ना हो दे होते लिखे है के मूर्तियां बनानियां मना है मूर्ती बनानी मना है पर ना लिखे है गुरु साहब दियां तस्वीरान नू मत्थे टेकना मना है सो तस्वीरां दे बनान दे उत्ते मनाई नहीं है मूर्तियां दे बनान दे उत्ते मनाई है फोटो दे मत्था टेकन दे उत्ते मनाई है मेरा ख्याल है मैं आप जी दे स्वालदा आप दे स्वालदा जो आप स्पश्टिकन देते हैं हलो हलो वाहिगर जी की फते वाहिगर जी की फते बोलो टे मैं तौड़ीयां गल्ला सूनके तौड़ी चैना जिसेव चपोनी हां, जित किने चंगे गुर्सेखों, ते मैं ट्रांडो तो अपनी बेची दू मेरना आई सीजी, ते मैं तौड़ी प्रभराम सूनके आज तौड़ी है कवता, तौड़ी शेर, सारे सूनके लोड़ी की बड़ी मेर्बानी जिननी वार तु जिगर दे लू अंदर मुखडा तुताए सिंगा प्यार याँदा उननी वार ताथ तेनू नसीब नई जी मुख चुमना चोहां तु लार याँदा वाए गुर्जी की फते बहुत बहुत तानवात वाड़ा हेलो हेलो हाँ जी विर जी हाँ जी विर जी आप तीवी दे आवास काट करते हो पहले हाँ जी मैं तो अड़ाजे की सारा सेग्मेंट जी बहुत ही मतलों दी वित्रीफ कर दे को याई नी लवजी नी कोई भी जी जी जो जित्तलों दो एक्स्ट्रेंग कीता ना जी हाँ जी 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 आप दा बहुत तनवाद आप दे सेग्मेंट दा जी एक वर जी टाइम लगे ना कि दोवारा सेग्मेंट ये रुखाई हो जी ए परबंद कानू बेंटी करो जी आप दा मैसिज पुचा देंगे बहुत तनवाद तेंक यू वेरी माज़ मैं केलफोन यह दूसी तर बोल रहे हैं जी हाँ जी विर्जी भाई ठीक आ रही है जी बिल्कुल कर स्सक्रास आ रही हा जी हौक्म करो अच्छा मैं जैसा प्रिज़法 देख रहा है जी हाज जी इस प्रोग्राम बरे कोई विचार है जड़ाज दाया ते आप दे सकते हो दूसरे प्रोग्राम बरे आप एमेल कर देना या चिछ ठीपा देना इस प्रोग्राम बरे कोई विचार है ते आप जरूर देओ ईचाई इस बारे मतलब में उदे बारे कि ताम नहीं उस दे बारे नहीं इस प्रोग्राम बारे आपनों बें ती है क्यों कई दे गल कर रहे हैं ह लो बाताव बाई गुर्जी का खालता वाई गुर्जी की फत्रफ हाँ जी वाई गुर्जी की फत्रफ कौन बो रहे वेजी? मैंकदने बोुरें जी नीज्जव सीदों हाँ जी वेजी अका विशल एक लिए देड़ कार में थी गुर्णिया विशल कीता है ना ऑफ परे एक हालार है जह जी एबहुत साहिए आप फरबारे हाँ जी कन बोल रहे जिए? हाँ जी गेल सब होकम करो वाईगर जी की फते आप थोड़ा जे उच्चा बोलोगे हाँ जी हाँ जी उच्चा बोलोगें हाँ जी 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 तो मैं सुन्जया सीगा जिस्तरां तुसी दस्या भी अपने जोगा सेंग लामा लेके चुप की शाड़ के वेच्चते जी अबने सद्या दे चलेगे जी तेरा नीजी आदी गाला है जी मतलब दसने पाश्या उस वेश् दे पहरे देखलोते हो ना जी गले जी के गुरू जिड़ा है ओ सिख दे बिर्द बाने दी लाज रखन ली ओना दा पिशावर दे विच ओ हलेवी गुर्दवरा है ओ सारे गुर इतिहास हन और जिड़े ए बार बार याद करां दे हन के गुरू हर आदी ब्यादी उपादी सिख दे बिर्द बाने दी लाज रखता है। कैलिफोर्निया तो तशी बिर्द बिर्द्वा ने दिला पश्राreiben किस तरह किया जा ही थ hell Свट न किसे भी जात दी लडगी हंदीश थी छोदी अजित बचाई जा जा झाली दे ज़िए लुक्षा किस तरह प्रोग्राम देन दा कोई जड़ी जड़ों कोई चीज पिछली देखी दी है गल का दोराई दी है कुछ ना कुछ इंट्रोस्फेक्शन हों दी है जिड़ा डाक्टर करपाल सिंग जी ने ओ स्टेट्समें दे अडिटर नो लेके और ओ गये सन पूरे पाकिस्तान दे उना इलाकिया दे विच रावल पिंडी दे इलाकिया और उना न इतिहास कदी पुराणा नहीं होंदा पर इतिहास नो विचारन दा समझण दा और मकसद ही होंदा है कि दरे ए ना हो जाए कि जो आसी देस रहे हां आसी ओही खालसा है खालसा ओई सी ओह आईडियल्स नहीं बदल दे साड़ा करदार सी उस लेवल ते ले जाना है ना कि उस अन्हीं दोन सी फ़र ले ले ये बहुत बहुत तानुवाट अनुझा ौट्यावर वड़ा इस होर कॉल ने लिगे है अगर ऐج einzelत होई थे हलो है है जी हांजी हां जी सब्सक्रार ओन बाल लेजु पनाजाइब है जी तो हैं जी गिल साथ जा मेरी जाष के दसा गुरुणार दा सारा इसतरा वे इस वेर बादा जाधि ओणवार इस नहीं है ठीक है ठीक है जार होड़ बचशक गाया अड़ी जड़े आहिं ना किसे नो कैसा था मैं खो दी यतना रहा का इनसान के पढ़ का इनसान है अगे साध्डे रहे इनसान फिर सी खीटे पे जा सकते ने जी तो फ्लीज ताडी को जाश चा कि तुस्हीं यतना प्रोग्रम रहे भ बहुत बहुत सोना सुजा है असी कोशिश करांगे बाब बेदी गाता असी उस तो शुरू कर गए बहुत तानवाद हेलो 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 हां जी वे जी कौन बोल रहे जी हां जी मैं जी संतोक सुन बोल रहे हूं हां जी कित थो जी हां जी ओहायो तो हूं जी हां जी बड़ा अच् पहला ऐसोंदे आए हैं हाँ जी के गुरु गोवन सिमारे ने किस तरह गुरु सेखनों मारे पासे हो जानतों बचाया है जी और उसनों फिर कितना मान दिता अखेर दे अंदर अधगुरा ने हाँ जी गोवन सिमारे ने अशी है हुई चाने आप गड़े प्राप गड़े तिहास ने जी मुझ संगता दी जरूर तुसी अशी कोशिश कर रहे हैं जी आप वेकी रहे हो जास पंजाबी कोशिश कर रहे है तो हुण समा अजाज़त नहीं दिनदा ते साड़ी आप सरोतन दर्शका नो बेंती है आप जरूर सा नो लिख पे जो एमेल रही लांबा एड़ जास्पंजाबी.com इनफो एड़ जास्प नहीं है ताके ओना नाल आप नल विचार सांजे की ते जान सानू तो अड़े विचारां दा सुजामा दा इंतजार होएगा अगले हफते मंगल वारनू साड़े आट फजे इस्टन टाइम इत्थे आप दिनाल फिर पुलाकात होएगी बहुत बहुत तानवाद झाल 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 झाल